Arunachal Pradesh के साथ साथ चुनिंदा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में एक जानवर पाया जाता है जिसे Mithun बुलाया जाता है। कैटल ऑफ माउंटेन्स बुलाए जाने वाले Mithun चाइना, म्यांमार, बांग्लादेश और भूटान में भी पाए जाते हैं। ये गाय की एक प्रजाति है जिसका साइंटिफिक नाम है बॉस फ्रंटालिस। Mithun समुद्र तल से हज़ार से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं और फ्री रेंज या जिन्हें बाहर आउटडोर्स में घूमने दिया जाता है कि रियरिंग टेक्निक से रियर किया जाता है। Mithun स्थानीय आदिवासी आबादी के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वर्तमान में इस जानवर को मुख्य रूप से मांस के लिए पाला जाता है, जिसे किसी भी अन्य प्रजाति के मांस से अधिक कोमल और श्रेष्ठ माना जाता है। Mithun का दूध हालांकि कम मात्रा में उत्पादित होता है, काफ़ी हाई क्वालिटी का होता है और इसका उपयोग विभिन्न मिल्क प्रोडक्ट्स की तैयारी के लिए यूज़ किया जाता है। इस प्रजाति से प्राप्त जो लेदर होता है वो भी काफ़ी हाई क्वालिटी का होता है। Mithun Arunachal Pradesh के पौराणिक कथाओं का एक अभिन्न अंग है। Arunachal Pradesh में Mithun सोने के समान है क्योंकि वह वस्तु विनिमय प्रणाली में उच्चतम मूल्य का आदेश देता है। ये तानवर लोगों के बीच समाज में त्योहारों और डिस्प्यूट को सुलझाने के लिए एक इम्पॉर्टेंट क्रूशियल एक्सचेंज मीडियम होता है। Mithun को धार्मिक समारोह और अनुष्ठानों में देवताओं और देवियों को भेंट के रूप में भी चढ़ाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि परमात्मा जनजाति और फसलों और पशुओं की उत्पादकता बढ़ाने के लिए आशीर्वाद देते हैं और मानव जाति को अकाल, महामारी और बीमारियों जैसे आपादों से बचाता है। Mithun को शांति और सांप्रदायिक सद्भाव का सिंबल माना जाता है। यहाँ रहने वाले आदि ट्राइब सोलंग नाम का एक त्योहार मनाता है जो Mithun के जन्म और आगमन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। परंपरागत रूप से Mithun का स्वामित्व किसी व्यक्ति की समृद्धि और सामाजिक स्थिति का प्रतीक माना जाता है। Mithun को निशी, आपतानी, गालो, आदि, मिशमी, शेरडुकपन और दूसरे कम्युनिटीज़ में एक पवित्र सिंबल माना जाता है, ऑलमोस्ट उसी तरह जैसे इंडिया के बाकी हिस्सों में गाय sacred है। अगर आपको नॉर्थ ईस्ट के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, स्टोरीज या किस्से जानने हैं तो आप प्लीज़ हमें इसके बारे में सजेशंस भी दे सकते हैं अपने फीडबैक में कमेंट सेक्शन पे। इसके अलावा प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी फॉलो करें। नमस्कार।